किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि ganne me September के महीने में कौन सा खाद डालें जिससे कि हमारे गन्ने की जो लंबाई है, हमारे गन्ने की मोटाई है, बहुत ही शानदार हो सके और आने वाले समय में हमें अपने गन्ने से बहुत ही बम्पर पैदावार मिल सके। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में आपको September में कौन सा खाद डालें इसके बारे में जानकारी दी जाएगी। आप वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप एक अच्छी और सही जानकारी ले पाएंगे। किसान भाइयों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। वैसे तो सभी किसान भाई अब तक अपने गन्ने में सभी खाद को डाल चुके हैं, जिससे कि वे दोबारा खाद न डालें और अपने गन्ने की फसल से कम खर्च में अच्छी पैदावार ले सके। लेकिन कुछ किसान भाई होते हैं कि किसी कारणवश अपने गन्ने की फसल में खाद नहीं डाल पाते, या फिर किसी किसान भाइयों की खेत में खाद डालने के बाद भी उनके गन्ने की ग्रोथ अच्छे से नहीं चल रही है। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में खाद हम बताएंगे, यदि आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपके गन्ने की ग्रोथ, आपके गन्ने की मोटाई बहुत ही शानदार तरीके से चलने वाली है। तो सबसे पहले आपको लेना है यूरिया। यूरिया की मात्रा आपको लेना है 40 किलोग्राम प्रति एकड़। किसान भाइयों, यूरिया की 40 किलोग्राम मात्रा सुनकर आप घबराइएगा मत। यूरिया से आपके खेत में किसी भी प्रकार का कोई भी रोग नहीं लगेगा। आपको 40 किलोग्राम यूरिया लेना है। यूरिया के साथ ही आपको लेना है 6 से लेकर 8 किलोग्राम रिजेंट। रिजेंट जो कार्य होता है, एक कीटनाशक का कार्य होता है, साथ ही साथ एक ग्रोथ प्रमोटर का कार्य भी करता है। जो हमारे गन्ने की जड़ों की 1 फीट की दूर की मिट्टी होती है, उनकी ताकत रिजेंट हमारे गन्ने की जड़ों को लाकर देता है, जिससे कि जड़ें भोजन बनाती हैं और हमारे जो गन्ने की बढ़वार है बहुत ही शानदार तरीके से चलती है। इसलिए आपको यहाँ पर यूरिया के साथ रिजेंट लेना है। इसी के साथ आपको लेना है 10 किलोग्राम सागरिका। सागरिका का कार्य यहाँ पर होगा कि अब September के महीने में आकर के गन्ने में सूक्ष्म तत्वों की पूर्ति खत्म होने लगती है, जिससे कि हमारे गन्ने की जड़ें होती हैं उनको छोटे-छोटे जो सूक्ष्म तत्व होते हैं वह नहीं मिल पाते। तो किसान भाइयों, सागरिका एक बहुत ही अच्छा ग्रोथ प्रमोटर है। उसमें जो भी गन्ने के लिए ज़रूरी सूक्ष्म तत्व होते हैं वह सभी सागरिका के अंदर होते हैं। इसलिए इस समय पर सागरिका का उपयोग करना बहुत ही ज़रूरी है। सारे सूक्ष्म तत्व गन्ने को मिल जाएंगे और गन्ने को मिलेंगे तो गन्ना हमारा दोबारा से ग्रोथ में आ जाएगा और गन्ने की मोटाई, गन्ने की लंबाई दोबारा से चलनी शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही आपको लेना है 15 किलोग्राम पोटास। पोटास आपको लाल वाला एम ओ पी पोटास लेना है। 15 किलोग्राम पोटास, 40 किलोग्राम यूरिया, 6 से 8 किलोग्राम रिजेंट और आपको 10 किलोग्राम सागरिका। आपको इन चारों को अच्छे से मिला लेना है और अपने गन्ने खेत में बिखराव कर देना है। यदि आपके खेत में नमी है पहले से ही या बारिश हो रही है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, केवल खाद डालना है। यदि आपके खेत में सूखा हो रहा है या फिर बारिश काफ़ी दिन से नहीं हुई है तो आपको इस समय पर एक सिंचाई कर देनी है। चारों खादों के डलने के 4 से 5 दिन बाद ही आपको अपने खेत में रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। आपके गन्ने की ग्रोथ है वह दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी और आपको आने वाले समय में अपने गन्ने की फसल से बहुत ही अच्छी पैदावार मिल जाएगी। तो किसान भाइयों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।